Hello students, see in this program I'm just trying to add two numbers. Okay, so here A एक वैल्यू होगा, B एक वैल्यू होगा। यहाँ पे मैं देख के बता रही हूँ, C equals to A plus B. So A एक वैल्यू ले रहे हैं, B एक वैल्यू ले रहे हैं और इन दोनों का ऐड करके हम लोग C में स्टोर कर रहे हैं, ठीक है। और फिर क्या करना है, A को डिस्प्ले करना है, B को डिस्प्ले करना है, C को डिस्प्ले करना है। नाउ मैं यहाँ पे तुमको एक कॉन्सेप्ट बता रही हूँ जिसको एक्चुअली हम लोग बोलते हैं अर्ली बाइंडिंग, ओके। और एक कॉन्सेप्ट है जिसको हम लोग बोलते हैं Late Binding. इसका मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, प्लीज सी। पहले तो मैं समझाती हूँ बाइंडिंग का मतलब क्या है। Very simple, when we store a constant in a variable, okay, it means that we are binding a constant with a variable. हम लोग उस, उन दोनों को एक साथ जोड़ रहे हैं। जब भी मैं ए का बात बोलूंगी मतलब समझ जाना है कि I am talking about the constant 1694, okay, that is called as binding, okay. Now एक होता है अर्ली बाइंडिंग, एक होता है Late Binding. अब इसका क्या मतलब है? अर्ली मीन्स कुछ पहले हो जाना, लेट यानी कि कुछ बाद में होना। यहाँ पे रन को कंसिडर करके अर्ली बाइंडिंग बोला जा रहा है और Late Binding बोला जा रहा है, यानी कि अगर रन से पहले कांस्टेंट को वेरिएबल में स्टोर कर रहे हो then that is called as early binding. अगर रन फंक्शन के बाद कांस्टेंट को वेरिएबल में स्टोर कर रहे हो that is called as Late Binding, ठीक है। रन फंक्शन, रन जो हम लोग एग्जीक्यूट करते हैं उसको बेस करके एक टर्म आता है अर्ली बाइंडिंग, Late Binding. तो मैं वही दोनों चीज को प्रोग्राम में एक साथ दिखाना चाहती हूँ। सी, यहाँ पे जैसे ही मैं इस प्रोग्राम को रन कर रही हूँ क्या हो रहा है देखो, पहले से बता देती हूँ। ए का वैल्यू ऑलरेडी मैं ले चुकी हूँ 1694, मीन्स इस प्रोग्राम को चाहे मैं 10 बारी रन करूं हर बारी ए का वैल्यू क्या होगा, 1694 रहेगा। क्यों? क्योंकि मैं रन करने से पहले वैल्यू इनिशियलाइज कर चुकी हूँ। डन। सो सेकेंड स्टेटमेंट में जस्ट मैंने उसको डिस्प्ले कर दिया कि a equals to 1694, क्योंकि वो मेरा फिक्स हो गया। सेकंड स्टेटमेंट में, सॉरी थर्ड स्टेटमेंट में अभी मैं क्या कर रही हूँ, now enter the value of B को डिस्प्ले कर रही हूँ, यानी कि ए का वैल्यू ऑलरेडी कुछ है, now I want to display the value of B. B को मैं चाहती हूँ Late Binding करना, यानी कि रन के बाद वो मांगे मेरे को कांस्टेंट, यूजर दे कांस्टेंट और वो उसको लेके बी में स्टोर करे। ऐसा कौन सा इनपुट, अ, फंक्शन है जो कि यूजर से लेता है?
Absolutely correct. Read number एक ऐसा इनपुट फंक्शन है जो कि इनपुट लेता है यूजर से। किस तरीके का input? Numeric input. Very good. और लेके उसको किसमें स्टोर कर देगा? बी में। ओके, उसके बाद फिफ्थ वाले स्टेटमेंट में वेरी सिंपल, ए बी को हम लोग प्लस किए और फिर, अ, सी में स्टोर कर दिए। फिर यहाँ पे तीनों को मैंने डिस्प्ले कर दिया। Okay, let's run this program. Actually this program was made by Atul. Okay, so I have taken the example of Atul's program and I am showing you the difference क्या है, तो अतुल भी समझ जाएगा कि कैसे करना है। यहाँ पे कुछ एरर शो कर रहा है, अनएक्सपेक्टेड एक्सप्रेशन। अच्छा अच्छा, सॉरी सॉरी, मैं यहाँ पे इसको जो लिख के रखी थी ये रन नहीं होगा। ओके ओके, मैं इसको एज अ कमेंट तुमको दिखाने के लिए लिख दी थी। तो सी, जैसे ही मैंने लिखा वो तुरंत बोल दिया कि ये तो कुछ है ही नहीं ऐसा करके कमेंट, तो रन कैसे होगा, एरर दिखा दिया। वेरी गुड। तो अब हम लोग इसको रन करते हैं। देखो अभी आउटपुट क्या दिखा रहा है। सी, ए दिखाया 1694, ये मैंने डिस्प्ले किया था ना सेकंड वाले स्टेटमेंट पे, तो यहाँ पे ए का वैल्यू क्या शो कर रहा है, 1694। Now enter the value of B. तो यहाँ पे डिफरेंस क्या हुआ बच्चों, अच्छे से ध्यान दो। ए का मतलब है अर्ली बाइंडिंग, ठीक है, जो ऑलरेडी मैंने इक्वल टू साइन यूज करके, यानी कि असाइनमेंट ऑपरेटर को यूज करके एक वैल्यू इनिशियलाइज कर दिया। दूसरी बार में मैंने क्या कर, क्या किया, रीड नंबर इनपुट फंक्शन को यूज किया। तो इसको यूज करने से क्या प्रॉफिट है ना, हर बारी नया कुछ वैल्यू तुम लोग ऐड कर सकते हो, है ना। जैसे ए का वैल्यू फिक्स हो गया, वैसे नहीं करके हम लोग हर बारी बी ए का वैल्यू कुछ नया दे सकते हैं। Let's say I am giving, uh, okay 1 2 3 4, नया नंबर मैंने कुछ दिया। सी, अब दिखाया ए का वैल्यू this, बी का value this, the sum of A and B, फिर तुमको ऐड करके वो दिखा दिया, है ना। Now press any की, ठीक है। अब समझ आया कि डिफरेंस क्या है। So students always try to use late binding rather than early binding. कहीं कहीं जरूरत पड़ता है अर्ली बाइंडिंग का, जहां you do not want to make your program flexible और जहां तुम फिक्स नहीं करना चाहते, ठीक है, उस केस में तुम लोग प्लीज Late Binding यूज करो। Suppose you want to make a value fixed कि हर बारी वही मेरा ऐड होना चाहिए, ओके, हर बारी मेरे को वही चाहिए, in that case you take early binding, otherwise please use late binding, that is use read number, ठीक है। तो इस वीडियो में we understood what is binding, early binding and late binding. और एक चीज मैं बताना चाहती हूँ, rather than writing ऐसे अलग से एक स्टेटमेंट मैं कॉन्सेप्ट क्या बताई हूँ, we can use concatenation. Simply यहाँ पे सी लिख दो, सॉरी सी लिख दो, हो जाएगा। So why to write this entire statement again, which is not required, है ना। इसको हम लोग और थोड़ा छोटा कर सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे भी just use plus and pass a, वो एक ही लाइन में सबको प्रिंट करना है ना तुमको, तो ये लाइन की ज़रूरत ही नहीं है। ओके, तो यहाँ पे राइट लाइन डायरेक्टली यूज कर दो ताकि नेक्स्ट वाला नेक्स्ट लाइन में प्रिंट हो। प्लस बी, फिर इसकी हमको कोई ज़रूरत ही नहीं है, है ना। देखो कितना छोटा हो गया प्रोग्राम, वो सेम चीज़ तुमको आउटपुट देगा। देखो ठीक है, let's say I am giving 10, see the output is this. ठीक है, बस हो गया। तो अगर हम लोग जितना मिनिमाइज करके, अगर हम लोग के पास कुछ है यूज करने के लिए, then why not to use it, we can always use it. Okay, see अभी ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम लोग को प्रोग्राम लिखना चाहिए, कितना छोटा हो सकता है ना, है ना। सो इसको भी हम लोग ओमिट करके लिख सकते हैं enter the value of a, फिर रीड नंबर देके ए में स्टोर कर सकते हैं वैल्यू। तो सी में ए प्लस बी करके डिस्प्ले कर दो। Okay, thank you everyone.